गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? एंजॉयिंग हॉलीडेज राइट? तो आज का वीडियो वो है जो आप बहुत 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 दिनों से बनाने के लिए बोल रहे थे एंड वो है Full Day Vlog. तो चलिए दिन की शुरुआत करते हैं of course with a glass of water. वैसे थोड़ी थोड़ी ठंडी स्टार्ट हो गई है बट ओनली मॉर्निंग आवर्स में। जैसे ही धूप निकल आती है ठंडी तो गायब हो जाती है। तो फ्रेश होके अभी हम जा रहे हैं मॉर्निंग वॉक करने के लिए। वैसे गार्डन में वॉक करने का सबसे ज्यादा मजा आता है ये सीजन में, क्योंकि समर सीजन में धूप बहुत जल्दी आ जाती है एंड मानसून में तो कभी कभी सुबह से ही बारिश स्टार्ट हो जाती है। बट जैसे ही विंटर सीजन थोड़ी थोड़ी स्टार्ट होने लगती है मॉर्निंग वॉक का और भी ज्यादा मजा आता है। एंड अभी तो दिवाली वेकेशन चल रहा है तो हॉबीज को करने में तो और भी ज्यादा टाइम मिलेगा, इसीलिए आप अपनी हॉबी कमेंट्स में बताना मत भूलना। एंड मेरी हॉबी तो आपको पता ही है, dance and DIYs। So garden में वॉकिंग हो गया है, वहाँ से हम गए टेम्पल में एंड वहाँ पे पूजा करके आ गए घर। कितनी अच्छी धूप आ रही है। वैसे हॉलीडेज में आप लेट उठना प्रेफर करते हैं या मेरी तरह अर्ली उठना ही प्रेफर करते हैं? अब ये है घर पे बनाया हुआ आलमंड पाउडर, इसे हमें खाना नहीं है बट इसका फेस पैक बनाना है। तो इसमें थोड़ी सी हनी ऐड करके it's ready. ये विंटर के लिए वन ऑफ द बेस्ट घर पे बनाया हुआ फेस पैक है because almond में भी ऑयल होता है and honey is always good for our skin care. तो इस फेस पैक को 10 मिनट्स रख के मैंने फेस वॉश कर लिया। Now it's time to choose आज के आउटफिट की मैचिंग की एक्सेसरीज। तो आज के टॉप के साथ कौन सी एक्सेसरीज मैचिंग होगी? सारी एक्सेसरीज में दो दो डिफरेंट ऑप्शंस है और मैंने उनमें से एक एक सिलेक्ट कर लिए। Now 3 2 1 and I am ready. मम्मा ने बना के दी ये फटाफट से बन जाने वाली one of my favourite hair styles. अब पी लेते हैं बोर्नविटा जो कब से टेबल पर हमारी वेट कर रहा था। Now one time limit question for you all. मैं 10 काउंट करूंगी, तब तक आपको कमेंट्स में ये बताना है कि ये कप मुझे कब मिला था। एंड द हिंट is ये वाला कप मुझे सबने गिफ्ट में दिया था।
So 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yes, the answer is 2022 के चिल्ड्रंस डे पर। तो जिन जिन लोगों ने करेक्ट गेस किया है वो लोग अपने नेम के साथ एक स्टार कमेंट करना। बाय the way अभी कर रही हूँ मैं डीआईवाई रूम को डीक्लटर एंड डीआईवाई करते करते कुछ कुछ चीजें ना इधर उधर हो जाती है। सो वो डीक्लटर अगर साथ साथ में ना करे तो, तो फिर एकदम ही मेसी हो जाता है पूरा टेबल। एक्चुअली इस वीक में ट्रैवलिंग की वजह से प्रॉपरली डीक्लटर करने का टाइम ही नहीं मिला था। सो आज मैंने सोचा सुबह सुबह सबसे पहले वही करेंगे। और ये सारे बीट्स तो इतने छोटे छोटे हैं ना कि अगर और ज़्यादा मेसी हो जाता तो, तो डीक्लटर करना बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता।
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. Don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could.
फिर मम्मा ने बुलाया था फॉर ड्राई फ्रूट्स, लेकिन अभी थोड़ा सा ही क्लीनिंग बाकी था तो मैं साथ साथ में ऊपर लेके आ गई। एंड ये आज के डीक्लटर गोल का लास्ट पार्ट है। फेविकॉल और डिफरेंट डिफरेंट ग्लूज को यहाँ पे ही रख देते हैं ताकि एकदम हैंडी रहे। एंड आज हम कुछ back to school DIYs भी करेंगे, लेकिन अभी लंच टाइम हो गया है, सो पहले लंच कर लेते हैं, उसके बाद करेंगे। लंच में आज है dal fry, jeera rice and butter milk. So first of all let's enjoy the lunch. और लंच करते करते मैं जो DIYs बनाने वाली हूँ उनके बारे में सोच रही थी। Now lunch is done. थोड़ा सा वॉक करके मैं पहुंच गई DIY room में। तो एक दो दिन से प्लान था कि हम कुछ back to school DIY supplies बनाएंगे, सो लेट्स मेक it. उसके लिए मैंने स्टोन एंड एक्रेलिक कलर्स तो ले ही लिया है, बट ये वायर क्यों लिया है वही आप सोच रहे होंगे ना, तो वो आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। तो हम इस स्टोन को पेंट करने वाले हैं और उस पर कुछ DIY भी बनाने वाले हैं। And starting with the base coat हम अप्लाई करने वाले हैं व्हाइट एक्रेलिक कलर और मैंने फ्लैट ब्रश ले लिया है। And starting with the base coat हम अप्लाई करेंगे व्हाइट एक्रेलिक कलर और मैंने फ्लैट ब्रश ले लिया है। वैसे इस बार नेल आर्ट ना हर बार से कुछ हटके की है, हाफ नेल में पोल्का डॉट। तो अब हमारा बेस कोट ड्राई हो गया है और हम इस पर पेंटिंग स्टार्ट करते हैं। वैसे डिजाइन क्या करेंगे वही मैं सोच रही थी, but starting with yellow colour मैंने हाफ स्टोन पर येलो कलर अप्लाई किया। I think ये स्टोन हाफ प्लेन तो काफी अच्छा लग रहा है, तो दूसरे हाफ पर कुछ डिजाइन करते हैं और येलो को प्लेन छोड़ देते हैं। तो मैंने पिंक, वाइट एंड येलो को मिक्स करके पीच कलर बनाया और उससे लाइनिंग्स बनाना स्टार्ट कर दिया। वैसे अगर आप स्टोन पर पेंट कर रहे होते तो आप कौन से डिजाइन बनाते कमेंट्स में बताना। आई I mean mean, किस टाइप की डिजाइन बनाते। अब पिंक कलर की लाइनिंग्स हो गई है। वैसे तो यहाँ पे वाइट कलर भी अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे ग्रीन करना था तो मैंने लाइट ग्रीन कलर अप्लाई कर दिया। तो अब बारी है स्टोन को फाइनल टच देने की, इसीलिए मैंने फटाफट से डिटेलिंग ब्रश लिया और उससे वाइट कलर की दो लाइंस बना ली। एंड फाइनली वार्निश लगा के now it's time to use this wire. क्या आप यही सोच रहे हैं कि क्या वायर से मैं स्टोन का मेजरमेंट ले रही हूँ, और अगर हाँ तो वो मेजरमेंट से क्या होगा? <laughs> सो, आ गया आपके क्वेश्चन का आंसर। सो, हम बना रहे हैं एक to do list holder and वही बनाने के लिए ये वायर मैं एंड से राउंड राउंड कर रही हूँ ताकि हमारा टू do list इसमें रह जाए। तो टू do list तो हम कुछ इस तरह से रख ही सकते हैं, लेकिन ये एज अ पेपर वेट भी हमें यूज आ सकता है। Yes, so it's a two in one DIY और आप भी अपने टू do list इस तरह से रख सकते हैं। Now moving forward to our next DIY, हम एक बुकमार्क बनाने वाले हैं, लेकिन कुछ ऐसे डिजाइन करेंगे जो अभी तक हमने नहीं की हो। सो लेट्स स्टार्ट। तो ये है वाटर कलर शीट एंड साथ में है वाटर कलर केक। तो हम बहुत सारे कलर्स यूज करने वाले हैं, इसलिए स्टार्टिंग विथ ऑरेंज कलर। तो सबसे पहले मैंने कुछ इस तरह से एल शेप बनाया और सिर्फ वाटर से ही मर्ज कर दिया कलर। ये वाली टेक्निक इतनी ईजी है कि सिर्फ बुकमार्क ही नहीं, आप इससे बहुत सारे डिफरेंट थिंग्स बना सकते हैं। एक्चुअली पहले तो मैं इसमें दो ही कलर्स यूज करने वाली थी, पिंक एंड डार्क पिंक, लेकिन फिर मुझे लगा कि अगर मल्टी कलर करेंगे तो ये और भी प्रीटी लगेगा। And finally our pattern is ready. अब सिर्फ बुकमार्क को रेक्टेंगल शेप में कट कर लिया और फिर रिबन लगा दी। और इस बार हम थ्रेड नहीं रिबन यूज करने वाला है, तो थ्री नॉट्स टाई कर ली एंड इट्स रेडी। तो आप इसको टेन में से कितने रेट्स देने वाला है जल्दी से कमेंट्स में बताइए।
Living life every day, late at night, not okay.
अभी थोड़ी देर में हम बाहर जाने वाले हैं एंड मम्मा बना रहे हैं मौसमी एंड ऑरेंजेस का जूस। एंड ये जूस बनाने के लिए मम्मा इलेक्ट्रिक जूसर से ज़्यादा प्रेफर करते हैं manual juicer. So our juice is ready with full of nutrients and it's a bit thicker also compare to the electric juicer. फिर मैंने खाए कुछ स्प्राउट्स जिसमें मूंग के साथ कुछ और पल्सेस भी डालता है mom. It's very healthy and tasty too. तो अभी हम जा रहे हैं विंटर मार्केट में। एक्चुअली फिलहाल तो हमें यहाँ से पतले वाले सॉक्स ही लेने हैं जो लास्ट ईयर यहाँ से बहुत अच्छे मिल गए थे, लेकिन आए ही है तो साथ साथ में ये भी देख लेते हैं कि विंटर कलेक्शन में क्या क्या नया आया है। कुछ new patterns of course add हुई थी, लेकिन लास्ट ईयर वाली पैटर्न्स भी कुछ कुछ रिपीट हुई थी।
But now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
वाह, ये पिंक सॉक्स तो बहुत अमेजिंग है। एंड ये हमें चाहिए थे वैसे थिन वाले सॉक्स है, इनमें से हमने थ्री पेयर सिलेक्ट की। Now finally let's go home और मैं आपको दिखाती हूँ हमने कौन से थ्री कलर सिलेक्ट किए। वैसे तो कलर वेरिएशन ज़्यादा नहीं थे, इसलिए हमने उनमें से थ्री सिलेक्ट कर लिए क्योंकि मटेरियल काफ़ी अच्छा लगा। अभी मम्मा बना रहे हैं डोसा एंड आज पेपर चीज़ी डोसा बन रहा है जो मेरे फेवरेट है। एंड ये वाले डोसा के साथ ना हमें पर्सनली सांभर इतना पसंद नहीं है, इसीलिए चाय और मेरे लिए बोनविटा बनता है। वैसे डोसा बनाने की प्रोसेस देखना ना बहुत इंटरेस्टिंग है। So here it is, masala cheesy pepper dosa with milk. तो हम सबको आइसक्रीम खाने का मन था, इसलिए हम लेने गए आइसक्रीम, बट वहाँ जाके मेन्यू देख के आइडिया आया कि क्यों ना आइसक्रीम केक ही ली जाए। तो डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स के आइसक्रीम्स लेने की जगह हमने ये चॉकलेट ओवरलोडेड केक ली। अब चलो इस आइसक्रीम केक को लेके जल्दी जल्दी चलता है घर।
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
तो ये चॉकलेट ओवरलोडेड केक की मिठास के साथ आज का व्लॉग हम यहाँ पे एंड करते हैं। I am sure कि आप सबको एंड खास करके वो सारे अमेजियंस को जिन्होंने बहुत दिनों से कमेंट्स में Full Day Vlog करने के लिए कहा है, उन सबको अच्छा लगा होगा। एंड अब नेक्स्ट वीडियो कौन सा चाहिए वो आप लोग बताना। So again majority of comments जिस टॉपिक पे होगी वो टॉपिक हम पहले चूज करेंगे। Bye bye.